ट्रक पूरी तरह से कचरे से भरा था। दूर से ही लग रहा था कि पूरे ट्रक में कचरा भरा है। कचरा ओवरलोड था और एन एच 57 पर छत्तीसगढ़ नंबर का यह ट्रक पूरी स्पीड से चल रहा था। ट्रक ड्राइवर को जरा भी संदेह नहीं था कि बिहार पुलिस और बिहार एक्साइज की टीम इसी ट्रक के इंतजार में है। ट्रक ड्राइवर को बार बार मोबाइल पर फोन भी आ रहे थे कि ट्रक कहाँ रोकना है, ट्रक में लोड माल कहाँ अनलोड करना है। ड्राइवर चूँकि बिहार का ही था, लिहाजा वह फोन करने वाले को बार बार कह रहा था कि वह माल सही जगह उतार देगा। पर झंझारपुर पुलिस के जवान तो इस ट्रक को पकड़ने की तैयारी में एकटक एनएच पर आँख गड़ाए हुए इंतजार कर रहे थे। और जैसे ही यह ट्रक झंझारपुर के मोहना जीरो माइल के पास पहुँचा कि पुलिस वालों ने इस ट्रक को रोक लिया। पुलिस के साथ पटना से गए उत्पाद विभाग के अधिकारियों के पास पक्की खबर थी कि पूरे ट्रक में लाखों रुपए के शराब हैं, जिसे बिहार में ही अवैध शराब के कारोबारियों को डिलीवर करना था। पुलिस को देखते ही ड्राइवर के होश उड़ गए। उसने ट्रक सड़क किनारे रोक दिया। पुलिस के जवानों ने पहले तो ड्राइवर को अपने शिकंजे में लिया और फिर ट्रक की तलाशी शुरू हुई। तो पुलिस के साथ साथ उत्पाद के अधिकारी भी चौंक पड़े। मुखबिर की सूचना से अधिक लगभग 55 लाख रुपए का शराब ट्रक में मौजूद था। ट्रक से बावन सौ लीटर अंग्रेजी शराब बरामद किया गया, जिसकी कीमत 55 लाख रुपए आंका गया है। इस बरामदगी के बाद झंझारपुर के पुलिस डीएसपी आशीष आनंद ने बताया कि अरुणाचल प्रदेश से ट्रक में शराब भरकर लाया जा रहा था, जिसे झंझारपुर मोहना जीरो माइल के पास एन एच 57 पर गुप्त सूचना के बाद पकड़ा गया है। उन्होंने कहा कि ट्रक में कचरे के नीचे छुपाकर शराब के कार्टून रखे गए थे और मामले में शराब और ट्रक को जब्त कर लिया गया है और ट्रक चालक को गिरफ्तार कर हिरासत में रखा गया है।
कल लेट नाइट खबर मिली थी, गुप्त सूचना मिली थी कि मद्य निषेध इकाई पटना के द्वारा भी फॉलो किया जा रहा था और स्थानीय झंझारपुर थाना के सहयोग से एक बड़ी ट्रक पकड़ाई गई है, जिसमें बावन सौ लीटर इलीगल शराब पकड़ाया गया है। इस संदर्भ में ड्राइवर की भी गिरफ्तारी हुई है, उससे काफ़ी गहन पूछताछ भी की गई है। रात में भी, अभी भी टीम बाहर से भी आई है और हम लोग भी लगातार इसका पूछताछ कर रहे हैं। इसमें जो जो लोग संलिप्त हैं, कहाँ की गाड़ी है, कहाँ से चली है, इस पर हम लोग निरीक्षण कर रहे हैं और जो भी इनपुट आएगा उसके अनुसार निसंदेह इसमें बहुत कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ये इटावा का है, जो ड्राइवर बेसिकली ये लोग एक मिडिल मैन की तरह काम करते हैं। इनको एक जगह हैंडओवर किया गया और इनको ये पता है कि हमको इटावा पहुंचाना है। बाकी और हम लोग तकनीकी अनुसंधान कर रहे हैं, जिस पर ये क्या सच है वो हम लोग सामने ले आएंगे।
ड्राइवर कहाँ का है चालक?
शराब है कहाँ की सर?
जी, अरुणा चालक ये समस्तीपुर का रहने वाला है, लेकिन वो अरुणाचल प्रदेश साइड में काम करता था, वहीं से वे चालक लाया था।
शराब किस ब्रांड का है?
किसी अरुणाचल प्रदेश से कई तरह के ब्रांड है इसमें इम्पेरियल ब्रू है और जो जो शराब की क्वालिटी है वो कई सारे मैकडोवेल वगैरह सब।
बहरहाल शराब के कारोबारी पहले झारखंड, उत्तर प्रदेश और हरियाणा से शराब की खेप मंगाते थे, पर अब शराब कारोबारियों ने उत्तर पूर्व में अपना ठिकाना बनाया है। लिहाजा लगातार बिहार में शराबबंदी के बाद भी शराब अरुणाचल और सिक्किम से लाया जा रहा है। खुलासा के लिए मधुबनी से अमरदेव ठाकुर की ये खास रिपोर्ट।